Hi, welcome to Career Study, this is Sandeep Kumar. और आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं मार्च 2020 के Current Affairs. और यहाँ पे हम देखेंगे कि मार्च 2020 में किस तरह के Current Affairs थे जो आपसे पूछे गए थे। तो फिलहाल जो भी हमारे साथ हैं सभी को मेरी तरफ से वेरी वेरी गुड इवनिंग। कैसे हैं सभी? साउंड क्लियर है या नहीं? कोई प्रॉब्लम अगर साउंड में हो तो मुझे बताएंगे, then start करते हैं सेशन को। So very very good evening. चलिए, तो सुन पा रहे हैं सभी? देखो, दूसरी क्लास से आपने मुझे लेट फ्री करा था तो चार पांच मिनट लेट होना तो बनता ही था, ठीक है। <laughs> तो इतना तो असर पड़ेगा ही। चलिए, जय हिंद, जय हिंद, जय भारत। कैसे हैं सभी? ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं कि कैसे कैसे Current Affairs थे। और स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप Unacademy पर मुझे फॉलो नहीं करते हैं तो आप Unacademy पे मेरी फ्री क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। अभी हम CAPF के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरी प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा। डेली मेरी क्लास होती है, फ्री क्लास रहती है। CAPF PYQ हम कर रहे हैं, ठीक है, CAPF PYQ सुबह दस बजे क्लास होती है टेन ए एम पे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे हैं हम, आप ज्वाइन कर सकते हैं मुझे Unacademy की फ्री क्लासेस में। और अगर आप प्लस ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारे रिसेंट जो कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं ये है, एक तो ओटी के लिए है ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ट्वेंटी एट से स्टार्ट हो रहा है, ये कंप्लीट फैकल्टी है। और एक IMA के लिए है जो ट्वेंटी एट से ही स्टार्ट हो रहा है, तो इसमें मेरी, मेरी तरफ से आपको मैथ्स मिल जाना है, तो ये वाला कोर्स आप देख सकते हैं। टेरिटोरियल आर्मी का कोर्स स्टार्ट हो चुका है ट्वेंटी फोर से, ये भी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा जो है अभी एक ऑफर चल रहा है, छः महीने का सब्सक्रिप्शन लो, एक महीने का एक्स्ट्रा मिलेगा। ट्वेल्व मंथ पे दो महीने का एक्स्ट्रा और ट्वेंटी फोर मंथ पे फोर मंथ का एक्स्ट्रा। और इसके अलावा जो है अगर आप एक साल का CDS AFCAT CAPF का सब्सक्रिप्शन लोगे तो एक साल का SSB का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। तो the best is, इस टाइम पे अगर आप देखोगे तो अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको दो महीने का तो फ्री मिल जाएगा, प्लस आपको एक साल का SSB का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। इस कोड का यूज करेंगे career study live तो आपको टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा। मेरी फ्री क्लासेस या किसी भी एजुकेटर की फ्री क्लासेस देखते होंगे तो टेन परसेंट का वहां से मिलेगा। तो कुल मिला के seven thousand seventy two hundred में आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा विद SSB, fourteen month का, सॉरी। चलिए, तो use code career study live, और कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अभी हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन, और आज का जो हमारा सेशन है ये रहने वाला है मार्च के Current Affairs का। थोड़ा लंबा रहेगा सेशन, बट कोशिश करेंगे कि 45, 50 या 1 आवर के अंदर अंदर जो है वो हमारे कंप्लीट Current Affairs कवर हो जाएं। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। I hope सभी रेडी होंगे। लाइक करते रहिएगा सेशन को, लाइक करेंगे तो आपको अच्छा रहेगा, क्योंकि फिर आपको अच्छे अच्छे नंबर दिखेंगे, ऐसे कि इतने लाइक हो गए, इतने लाइक हो गए, और तो क्या होना है ज़्यादा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अवार्ड्स की। तो अवार्ड्स में अगर हम बात करें, आ, सबसे पहले हमारे पास जो अवार्ड्स हैं, the first is Asha Bhosle ji हैं, इनको अवार्ड मिला है जो महाराष्ट्र का सबसे बड़ा सम्मान माना जाता है, सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है ये। तो ये है महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से महाराष्ट्र भूषण अवार्ड। ठीक है, तो आपको याद रखना है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड जो है ये किसे मिला, ये मिला आशा भोसले जी को। तो आपको ये याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, तो ध्यान रखिएगा। भूषण अवार्ड 2020, तो ये मिला आशा भोसले अवार्ड, सबसे बड़ा अवार्ड है ये स्टेट का। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, सो ये है हमारे पास व्यास सम्मान 2020। सीडीएस में पूछे जा चुके हैं व्यास सम्मान के क्वेश्चन। व्यास सम्मान 2020 जो अवार्ड मिला है ये मिला है प्रोफेसर शरद पगारे जी को। ठीक है, प्रोफेसर शरद पगारे जो हैं इनको मिला है, और इनका नोबेल था पाटलिपुत्र की सामग्री। ठीक है, सामग्री जो है, सॉरी सामग्री, सो पाटलिपुत्र की सामग्री जो है ये था इनका एक नोबेल जिसके लिए इनको मिला है व्यास सम्मान। तो ध्यान रखना है आपको। लास्ट जो हमने जनवरी में करा था वो तानसेन जो सम्मान था वो अलग था। तानसेन सम्मान जो है वो सतीश व्यास जी को मिला था, लेकिन ये व्यास सम्मान है जो मिला है शरद पगारे जी को। ठीक है, सो ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, मुझे कमेंट शो नहीं हो रहे, मैं एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ जरा। ठीक है, यही हूं मैं आपके सामने, बस एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ सो that कि कमेंट जो है वो शो हो जाए। चलिए ओके, ठीक है, सो ये आपको ध्यान रखना है। और व्यास सम्मान जो है ये के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से दिया जाता है और 4 लाख रुपए का प्राइस रहता है, साथ में सर्टिफिकेट मिलेगा इस तरह से। तो याद रखिएगा शरद पगारे व्यास सम्मान 2020 in the year of 2021। Next हमारे पास है शेख मुजीबुर रहमान जो है ये बने हैं पहले president and former prime, prime minister भी हैं ये। ठीक है, बने नहीं है, पहले ये फर्स्ट प्रेसिडेंट है ये बांग्लादेश के और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी हैं, जिनको फिलहाल दिया गया है Gandhi peace prize for the year 2020। ठीक है, याद रखेंगे Gandhi peace prize for the year 2020 जो है ये मिला है शेख मुजीबुर रहमान जी को। ठीक है, ये पहले फर्स्ट प्रेसिडेंट थे बांग्लादेश के और उसके बाद फिर ये प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं।
और इनकी 1975 में डेथ हो गई थी, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। बाकी बांग्लादेश के बारे में आप सभी जानते हैं, बांग्लादेश हमारा नेबर कंट्री है। इसके अलावा जो करेंसी है that is टका और जो कैपिटल है वो है ढाका। सो याद रखिएगा। अच्छा, आपकी स्पीड और कमेंट की स्पीड मैच नहीं होती, चलिए ये भी सही है, कोई बात नहीं, हो जाएगी मैच, हो जाएगी। सो याद रखिएगा, ठीक है, ध्यान रखना है। बाकी गांधी पीस प्राइज जो है वो महात्मा गांधी जी को एक तरह से ऑनर करने के लिए स्टार्ट किया गया था 1995 में और दिया जाता है ये इनके हर जो बर्थ एनिवर्सरी रहती है उस दिन, <coughs> ठीक है। सो ये आप याद रखेंगे, बर्थ एनिवर्सरी को नहीं दिया जाता है, मतलब ये उनकी बर्थ एनिवर्सरी को कॉमेमोरेट करने के लिए किया गया था। तो ये है गांधी पीस प्राइज। अब इस पे दो क्वेश्चन बन सकते हैं क्योंकि 2020 में तो प्राइज दिए नहीं थे, तो 2020 के लिए दिए गए हैं शेख मुजीबुर रहमान जी को। और अगर यही क्वेश्चन पूछा जाता है 2019 के लिए किसे मिला, तो ये है फॉर्मर सुल्तान ऑफ ओमान। तो ओमान के जो सुल्तान है ये है काबूस बिन सईद अल सईद, ठीक है, काबूस बिन सईद अल सईद जो है इनको मिला है 2019 के लिए। तो ध्यान रखना है 2020 के लिए बांग्लादेश से, ठीक है, बांग्लादेश से मिला है मुजीबुर जी को, और ओमान से मिला है 2019 के लिए। ये हैं, ये भी फॉर्मर सुल्तान रह चुके हैं और सबसे लंबा कार्यकाल रहा इनका पूरा का पूरा आ, इनके ओमान में। और ये हैं काबूस बिन सईद अल सईद, इनकी भी 2020 में डेथ हो गई है, 2020 में डेथ हो गई। इस टाइम इनको 2019 ईयर के लिए दिया गया है, 2019 के लिए दिया गया है। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके पास। बाकी सी में जो गांधी पीस प्राइज है इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया। ये जो भी काम करते हैं इस तरह के, जो महात्मा गांधी जी के कर कलमों पे चलें उस तरह से। बाहर वालों को गांधी जी का अवार्ड क्यों, काफी सारे रीजन रहते हैं। वैसे बेसिकली ये होता है कि जो इस तरह के कोई काम करें तो उनको दिया जाता है, बाकी काफी सारी चीजें आ जाती हैं, रिलेशन भी बेटर रहते हैं। ओके, इनके डेथ पे पूरा इंडिया, हाँ 2019 का जो अवार्ड है ये 2020 में, 2021 में इसलिए क्योंकि 2020 में दिया नहीं था, ठीक है। ये एक्चुअली हर साल जो है वो जनवरी फरवरी मार्च इस मंथ में मिलता है, तो 2020 में तो मिला नहीं था उस टाइम, तो, तो उस टाइम अनाउंसमेंट ही नहीं हुई थी, तो 2021 में ही दिया। 2019 का भी 20 का भी दोनों साल का इकट्ठा हो गया। मतलब वैसे 2020 में मिलना था 19 का, 2021 में मिलना था 20 का, अब दोनों इकट्ठे मिले, बस इतनी सी बात है। नेक्स्ट हमारे पास है research organ research organisation which has been awarded the King Bhumibol World Soil Day 2020 award. तो by the food and agriculture agriculture जो ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये है Indian Council of Agriculture Research. तो आईसीएआर जो है Indian Council of Agriculture Research जो है, आईसीएआर आर को मिला है the King Bhumibol World Soil Day 2020 award, और ये दिया है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, एफएओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, रोम में। ठीक है, ये आई होप आपको सभी को याद ही होंगे, रोम में है। चलिए, सो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी आईसीएआर है जो ये Indian Council of Agriculture Research है, इसको कौन हेड करता है, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare जो है, फिलहाल श्री नरेंद्र सिंह तोमर है, वो इनको हेड करते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारे पास है, नेक्स्ट हमारे पास रहेगा the Indian author who has been chosen for the thirtieth Bihari Puraskar, और ये भी के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से दिया जाता है। तो ये हैं मोहन कृष्ण बोहारा। ठीक है, मोहन कृष्ण बोहारा जो हैं इनको दिया गया बिहारी पुरस्कार, और इनकी बुक थी तस्लीमा संघर्ष और साहित्य। तस्लीमा संघर्ष और साहित्य, ये बुक्स के नेम भी आपको याद रखने होंगे, पूछे जा सकते हैं। और ये है मोहन कृष्ण बोहारा, इनको मिला है बिहारी पुरस्कार। ठीक है, सो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी इसके अलावा जो है 1991 में ये अवार्ड स्टार्ट हुआ था, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, डिफेंस से रिलेटेड अगर हम बात करें तो डिफेंस में हमारे पास है कुछ, अगर इंपॉर्टेंट डिफेंस न्यूज की अगर हम बात करें तो डिफेंस से भी आपको पता है कि क्वेश्चन बनने ही बनने हैं। सो नेक्स्ट हमारे पास है वज्र प्रहार जो है। सो एक तो सीधा सीधा क्वेश्चन बनेगा कि ये जो वज्र प्रहार एक्सरसाइज है ये किस किस के बीच में है, तो ये है हमारी इंडिया एंड यूएस के बीच में। ठीक है, India and US military exercise है, और ये इस साल जो हुई है मार्च थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी वन को, ये हुई है बकलो हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में हुई है इस बार वज्र प्रहार। वरुण जी साहित्य, हाँ लिटरेचर ही है, मतलब साहित्य से रिलेटेड मिलता ही है, तो ये भी आपके पास क्वेश्चन बनेगा, ध्यान रखिएगा। वज्र प्रहार ये मिली है, ये हुई है एक्सरसाइज हिमाचल प्रदेश में इंडिया एंड यूएस के बीच में ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज। देखो एक्सरसाइज तो लगभग बहुत ही कम है जो न्यू हो रही है, अब आप एक बार अगर याद कर लोगे पूरी एक्सरसाइज तो लगभग उन्हीं में से क्वेश्चन बनना है। तो आप ये समझ लो कि अगर आप अराउंड अराउंड अगर आपका 15 से 25 के बीच में आप पूरी एक्सरसाइज कर लोगे एक बार, तो उनमें से एक क्वेश्चन पक्का बनना है आपका। नेक्स्ट हमारे पास है rank of Indian military, India in military strength as per the study released by the defence website Military Direct. तो ये है चाइना है पहले नंबर पे, यूएसए है दूसरे नंबर पे, रसिया है तीसरे पे, और हमारा इंडिया है फोर्थ नंबर पे इन द मिलिट्री स्ट्रेंथ। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए, हाँ इस तरफ ही हुई थी अतुल जी, बिल्कुल।
एनुअली मतलब हर साल होती है, ठीक है, एनुअली मतलब हर साल। ओके, सो नेक्स्ट हमारे पास है the operation launched by Indian Army Southern Command involving safe disposal of 10 tons of unexploded ordnances in ordnances in Tamil Nadu is named. So ये है ऑपरेशन थिरुवल्लुर। तो आप बस इतना याद रखेंगे, ऑपरेशन थिरु, जो आपके पास थिरुवल्लुर है, ये ऑपरेशन जो है किसके लिए कंडक्ट किया गया था? तो ये इंडियन आर्मी की तरफ से, जो इंडियन आर्मी का सदर्न कमांड है उनकी तरफ से ये, ताकि डिस्पोजल किया जा सके 10 टन्स ऑफ अनएक्सप्लोडेड ऑर्डिनेंसेस, यानी कि जो एक तरह से बोल सकते हैं कि गोला बारूद रहता है अलग अलग फैक्ट्री से इकट्ठा करके, ये ऐसा था जो अनएक्सप्लोडेड था, तो उनको मतलब डिस्पोज करने के लिए उस पूरे के पूरे जो ऑर्डिनेंस है उसको अनएक्सप्लोड करा है। तो ये है और सक्सेसफुल रहे हैं इसमें, ये है ऑपरेशन थिरुवल्लुर, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे। बाकी इंडियन आर्मी के कितने कमांड हैं टोटल इंडियन आर्मी के, ठीक है। सो I hope ये आप सभी को पता होगा कितने कमांड है, सेवन कमांड है, ठीक है। नेवी के तीन हैं और एयरफोर्स के एयरफोर्स के भी सात हैं, ठीक है। नेवी के तीन और एयरफोर्स के कितने हैं, एयरफोर्स के सात हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड के पांच हैं। तो ऐसे आप ध्यान रखेंगे। तो कम सम टाइम AFCAT में डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है स्टैटिक का। इंडियन आर्मी के सेवन कमांड्स हैं, नेवी के तीन हैं, एयरफोर्स के सात हैं और इंडियन कोस्ट गार्ड के पांच हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है अगला, अगर हम डिस्कशन करें तो नेक्स्ट हमारे पास है second edition of India Uzbekistan joint military exercise. तो ये है डस्लिक टू, ठीक है। डस्लिक टू जो है ये है इंडिया और उज्बेकिस्तान की मिलिट्री एक्सरसाइज और ये रानीखेत उत्तराखंड में हुई है 10 से लेके 19 मार्च 2021 तक। तो याद रखेंगे ये भी <coughs> डस्लिक टू, ठीक है। एक्सरसाइज का क्वेश्चन डायरेक्ट ही बनता है, डेट्स वैसे इसमें याद करने की जरूरत नहीं होती है, डेट्स का क्वेश्चन ही बनता है। बेसिकली ये होता है कि ये एक्सरसाइज किस किस के बीच में या फिर कहां पे हुई इस साल, तो ये मेन क्वेश्चन बन जाते हैं। वेरी गुड। सो नेक्स्ट हमारे पास है the multinational large force employment warfare exercise hosted by UAE, UAE air force from third March to twenty seventh of March, जो हुई अल दाफरा एयरबेस पर। तो इसमें किसने किसने पार्टिसिपेशन करा? USA, France, Saudi Arabia, South Korea, Bahrain, और ये थी exercise desert flag, exercise desert flag, और इंडिया ने इसमें फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट करा है, ठीक है, ठीक है। इसमें India for the first time participate करा है, ध्यान रखिएगा।
तो ये है एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग। तो ये किस किस के बीच में हुई है? USA, France, Saudi Arabia, South Korea, Bahrain and India. India भी इसमें फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट कर रहा है। एक्सरसाइज पहले भी होती है, इसका फोर्थ ये आ, बोल सकते हैं कि एडिशन था, फोर्थ एडिशन था, जिसमें से फर्स्ट टाइम इंडिया ने पार्टिसिपेट करा है। तो ध्यान रखिएगा एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग। ओके ठीक है, सो I hope ये क्लियर होगा। फोर्स एम्प्लॉयमेंट का कोई ऐसे नहीं है कि मतलब एम्प्लॉयमेंट मिलनी है, the point is उसका मेन थीम है ये फोर्स एम्प्लॉयमेंट वारफेयर एक्सरसाइज है। ये जो कंप्लीट फोर्स है, डिफेंस फोर्सेज है, उनका वारफेयर एक्सरसाइज है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मतलब उसमें एम्प्लॉयमेंट होगा, ऐसा कुछ मीनिंग नहीं है। Desert flag India first time USA, France, Saudi Arabia, Bahrain, India. हाँ बिल्कुल सही Nancy ji, very good. Next हमारे पास है कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस की अगर हम बात करें, सो प्लेसेस में हमारे पास है, सबसे पहले हमारे पास है first one, the place from which Tokyo 2020 Olympic torch relay kicked off in Japan. However इस टाइम पे तो अभी वैसे जुलाई चल रहा है, कोशिश करेंगे कि जुलाई के हम थोड़े से Current Affairs जरूर करेंगे, 30 मिनट का एक सेशन रखने की कोशिश करेंगे। मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो ये है फुकुशिमा जो है ये एक प्लेस था जहां से ओलंपिक टॉर्च जो है वो रिले की गई। बाकी बेसिक सी जो डिटेल है, होस्ट सिटी जो है वो टोक्यो है, जापान। इस बार का जो मोटो है ओलंपिक्स का ये है यूनाइटेड बाय इमोशंस। इसमें जो नेशंस हैं ये 206 नेशंस जो हैं इन्होंने पार्टिसिपेट करा है। एथलीट इसमें जो आए हैं ये एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड इतने थे, बट अभी हमारे पास फाइनल डाटा है तो इस टाइम पे 11,326 एथलीट फाइनली गए हैं और 339 इवेंट्स होंगे जिसमें से 33 स्पोर्ट्स हैं और 50 डिसिप्लिन्स हैं। ओपनिंग ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई को ही और 8 अगस्त को ये कंप्लीट हो जाएगा पूरा का पूरा टूर्नामेंट। ठीक है, सो ये भी ध्यान रखिएगा। ओलंपिक का बेसिक सा हो सकता है कि क्वेश्चन बने, बट हाँ अब ऑब्वियस सी बात है CAPF के लिए थोड़ा मुश्किल रहेगा कि क्योंकि CAPF का पेपर काफी पहले डिजाइन हो चुका है, तो CAPF वालों को कोई जरूरत नहीं होगी। AFCAT के टाइम देखेंगे, AFCAT के टाइम थोड़ा सा जुलाई के Current Affairs करेंगे, सीडीएस में तो बनना ही बनना है क्वेश्चन। ठीक है, बाकी ये जो स्पोर्ट्स एंड डिसिप्लिन है इनका क्या मतलब है, 33 स्पोर्ट्स हैं। अब देखो जो स्पोर्ट्स होते हैं एक्चुअली वो दो पार्ट्स में हो जाते हैं। एक होता है जैसे कि मान लीजिए जिसमें एक प्रॉपर विनर रहता है, मतलब विनर तो वैसे डिसिप्लिन्स में भी होता है, बट एक होता है जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के तौर पे कहूं कि हमारे पास बैडमिंटन है तो वो स्पोर्ट्स में होगा, जिनका एक इंटरनेशनल फेडरेशन होता है उसको हम स्पोर्ट्स बोलते हैं। जैसे बैडमिंटन हो गया, बैडमिंटन में कोई क्या होगा कि जीतेगा तो ये फाइनल पर्सन है कि मतलब एक जैसे कंपटीशन होता है ना, मतलब ऐसे समझ लो कि डिस्क्वालिफिकेशन होता रहेगा कि हाँ ये पर्सन है, दो लोग इस टाइम पे लड़े और एक बाहर हो गया, एक नेक्स्ट राउंड में चला गया, सो वो जो है वो स्पोर्ट्स है।
लेकिन डिसिप्लिन कैसे है, जैसे अब कोई रेस लगी, ठीक है, 500 लोग दौड़े, उसमें से एक ही बार में दौड़े, जो जीत गए वो जीत गए, जो हार गए वो हार गए। मतलब उसमें ऐसे नहीं कि उसमें एलिमिनेशन होना है कि आज भी दौड़ना है कल भी दौड़ना है, तो बस बेसिक बेसिक सा ये डिफरेंस रहेगा। तो I hope ये भी क्लियर होगा। सूरज जी, CAPF के लिए ही ये मेनली हम कर रहे हैं इस टाइम पे। CAPF एग्जाम की अगर हम बात करें तो CAPF में आपको जून तक के, ठीक है, जून तक के Current Affairs करने हैं, जुलाई के Current Affairs नहीं आने हैं उसमें, क्योंकि लगभग एक डेढ़ महीना पहले ही पेपर, लगभग कई बार तो दो महीने पहले भी सेट हो जाता है। तो इस टाइम पे पेपर बन चुका होगा, तो हम जून तक के Current Affairs करेंगे और लगातार इसी सीरीज में कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, सो प्लेस है आंध्र प्रदेश का, जहां पे वर्ल्ड का फर्स्ट मोबाइल वाटर जो फ्रॉम एयर कियोस्क है has been set up by the Maitri Aquatech. तो मैत्री एक्वाटेक जो है वो एक कंपनी है जिन्होंने वर्ल्ड का पहला मोबाइल वाटर एयर कियोस्क जो है वो सेटअप करा है। मतलब एक तरह से कियोस्क यानी कि ये फोटो भी आप देख सकते हैं, जैसे जैसे समोसे का खोखा होता है उसी तरह से पानी का हो गया कि मतलब वहां पे पानी मिलेगा आपको। और ये एयर कियोस्क है, यानी कि पानी जो है वो हवा से बनेगा, मतलब ऐसा नहीं कि वहां पे जमीन से पानी निकाला जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, सिंपली वो एयर से कन्वर्ट किया जाएगा। सो ये है प्लेस विशाखापट्टनम, ठीक है, विशाखापट्टनम का जो प्लेस है यहाँ पे वाइजैग जो प्लेस है वहां पे ये लगाया गया है, तो आप ये भी ध्यान रख सकते हैं। Current Affairs के लिए कितना पुराना ये मैंने बता दिया, जून तक का। टीवी में लेट चल रही है क्लास, एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा, रिफ्रेश करते रहिएगा। बाकी लाइक कर लेना जिन्होंने लाइक नहीं करा है, और जिस प्राणी ने डिसलाइक करा है वो भी लाइक कर लो, ठीक है। चलिए, तो ध्यान रखना है, वर्ल्ड का पहला मोबाइल वाटर बना है, मोबाइल वाटर कियोस्क बना है ये एयर कियोस्क। मतलब इसमें क्या होगा कि हवा से ही पानी बनाया बना दिया जाएगा। एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर का यूज करता है ये, एक्चुअली ये जो डिवाइस रहेगी एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेशन, यानी कि एयर को वाटर में कन्वर्ट करेगा ये। तो बस ऐसे है। बाकी जो कंपनी है जिस, जिन्होंने ये डेवलप करा है ये है मैत्री एक्वाटेक। और ये है हमारा ये जो मेड इन इंडिया जो कॉन्सेप्ट चला था उसके अंदर ही ये डेवलप हुआ है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन की अगर हम बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ से कुछ मेन पर्सन है। सबसे इसमें बेसिकली सबसे पहले तो अगर हम बात करें सो अनिल धारकर जी हैं, इनकी डेथ हो गई है, देहांत हो चुका है। एक नोटेड जर्नलिस्ट थे और ऑथर भी थे। इनकी कुछ बुक्स हैं, इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया और इंडिपेंडेंट, the independent इन्हीं की बुक है। और इसके अलावा जो है मिड डे जो है ये भी इन्हीं का वर्क है, इन्हीं की बुक है। सो ऐसे आप ध्यान रखेंगे थोड़ा सा, समटाइम इनकी बुक का क्वेश्चन आ सकते हैं, वैसे बहुत ही सीधा सीधा क्वेश्चन भी बन जाता है, बट बहुत रेयर बनता है, बट हाँ ध्यान रखना है।
<coughs> चलिए, अच्छा, जनवरी से पहले का Current Affairs जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, जनवरी से पहले के Current Affairs करने की जरूरत नहीं है, आपको जनवरी से जून तक का ही करना है और अच्छे से कर लेना है, ठीक है, जनवरी से जून तक का। जनवरी से पहले कुछ ऐसा इवेंट दिसंबर नवंबर में ऐसा कुछ हुआ नहीं था जो बहुत ही ज्यादा खास हो। हाँ, जनवरी से अगर आप जून तक का कर लेंगे ना तो इनफ रहेगा CAPF के लिए। चलिए, सो नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, सो नेक्स्ट है हमारे पास वाइस, वाइस एडमिरल जो विवेक मूर्ति है, ये है इंडियन अमेरिकन डॉक्टर जिनको फिलहाल अपॉइंट किया गया है surgeon general of the United States of America. ठीक है, वैसे बेसिकली क्वेश्चन इतना बड़ा है नहीं, बस इसीलिए हो सकता है कि इंडियन अमेरिकन है, तो इंडियन अमेरिकन डॉक्टर है जो बने हैं, ठीक है, surge-, surgeon general of the United States of America, vice admiral Vivek Murthy. ठीक है, जैसे डॉक्टर्स की भी भर्ती होती है, इंडिया में भी हमारे होती है, जो, अ, डॉक्टर्स की भर्ती होती है उनको भी सेम ही रैंक दिया जाता है, army, air force, navy, same उसी तरह के रैंक उनको दिए जाते हैं। तो इसी तरह से वहां पे भी है अमेरिकन जो ये, अ, इंडियन अमेरिकन है जिनको फिलहाल बनाया गया है surgeon general of the United States of America. Next हमारे पास है, अ, द डच इंजीनियर है, ये भी, ये आपके पास स्टैटिक का क्वेश्चन बन सकता है कि कैसेट टेप जो है किसने इन्वेंट करी थी, तो आप ध्यान रखेंगे लॉजविक फ्रेडरिक ऑटेंस जो है इन्होंने कैसेट टेप जो है वो इन्वेंट करी थी। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन ये बन सकता है कि who was the invent, inventor of cassette tapes in, तो ये है लॉजविक फ्रेडरिक ऑटेंस। फिलहाल रिसेंटली इनका देहांत हो चुका है, तो न्यूज में इसलिए क्वेश्चन है, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। चलिए next one, okay so next हमारे पास है, ये है चेमाचेरी कुन्हरी रमन नायर जो हैं, ठीक है, तो चेमाचेरी कुन्ही रमन नायर जो हैं इनका भी देहांत हो चुका है। अ, कथकली मास्ट्रो बोल सकते हैं, कथकली के लिए फेमस, और 105 इयर्स की एज में इनका देहांत हुआ है। पद्मश्री इनको मिल चुका है, तो इसलिए काफी रिनोड पर्सनैलिटी है, तो आप ध्यान रखेंगे चेमाचेरी कुन्ही रमन नायर, ठीक है, सी के नायर, इनका भी देहांत हो चुका है। नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, सो ये है लक्ष्मण पाई। लक्ष्मण पाई जो है ये हमारे रिनोड पेंटर थे और इनको भी पद्म भूषण मिल चुका है, पद्मश्री मिल चुका है, ललित कला अकादमी अवार्ड मिल चुका है, इनका भी देहांत हो चुका है। सो लक्ष्मण पाई, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है।
गलत फोटो तो नहीं लगी ना साथ में? नहीं, मेन हाईलाइटेड फोटो ही देखनी है आपने, ठीक है, मेन हाईलाइटेड फोटो ही देखनी है, दिस पर्सनैलिटी, ठीक है। अच्छा, ये उनकी नहीं है फोटो ना, चलो कोई बात नहीं, दिस इज द पर्सनैलिटी जिनकी बात हो रही है, ठीक है। ये दोनों फोटो गलत लगी वैसे। नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, सो जो नए चीफ मिनिस्टर बने हैं उत्तराखंड के, ये हैं तीरथ सिंह रावत जी। और फिलहाल अभी इलेक्शन होने हैं तो आगे फिर से क्या पता कौन बनेंगे, बट हाँ, the member of parliament from Garhwal constituency जो है, जो बने हैं नए चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तराखंड, ये हैं तीरथ सिंह रावत। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, तीरथ सिंह रावत। अच्छा, सेम ही थे पर्सन ये, चलो फिर ठीक है, इन्होंने डरा दिया था, चलो ठीक है, देख लो, ठीक ठीक लगा लो, वैसे सोच के लगाई थी फोटो तो, बट अगर ऐसा भी होगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। वो साइड वाली जो पर, जो फोटो है वो प्रेजेंट की ही है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, सो स्पोर्ट्स में अगर हम बात करें तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हमारे पास क्या रहा जो इंपॉर्टेंट रहा। अच्छा, इस मार्च में ना रैंकिंग बहुत ज्यादा आई है, तो कल जब हमारे mcq होने ना तो आपको याद करने को बहुत सारी चीजें होनी है, तो मैं बताऊंगा कि रैंकिंग आपने कैसे याद करनी है सो that कि आपको डिफिकल्टी ना हो। बट रैंकिंग बहुत ज्यादा है मार्च के मंथ की, और क्वेश्चन यहां से डायरेक्टली बनेंगे ही बनेंगे। सो स्पोर्ट्स में अगर हम बात करें तो सबसे पहले है भावना देवी, ये बनी है इंडिया की स्पो-, पहली स्पोर्ट्स पर्सन है, ठीक है। मतलब स्पोर्ट्स पर्सन तो मतलब बहुत ज्यादा है इंडिया में, बट पहली स्पोर्ट्स पर्सन है जो इंडियन फेंसर के लिए उन्होंने क्वालिफाई करा है। मतलब ओलंपिक में फर्स्ट टाइम किसी इंडियन ने क्वालिफाई करा है फेंसर में। फेंसर यानी कि जो ये, अ, तलवारबाजी होती है, तल, मतलब इस चीज के लिए। सो ये है भावना, भाव, भवानी देवी। तो भवानी देवी जो है इन्होंने क्वालिफाई करा है, और आज सुबह इनका मैच था, I think सुबह या कल शाम को, तो इन्होंने पहला राउंड तो क्वालिफाई भी कर लिया है। सो आगे देखो, होप सो कि मेडल लेके आए। तो ये है पहली Indian fencer to qualify for the Olympics. ये बाहर हो गई, सुबह तो जीत गए थे, अच्छा हो गई बाहर सेकेंड राउंड में, ओहो चलो मैंने कल वाला देखा था, वो कल फर्स्ट राउंड तो इन्होंने देख लिया, जीत लिया था। चलो कोई बात नहीं, काफी सराहनीय काम है, फर्स्ट टाइम क्वालिफाई किया है किसी ने फेंसिंग के लिए, सो ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है, अच्छा कोई बात नहीं, चलो ठीक है। सो नेक्स्ट हमारे पास है the number of T twenty internationals in which Virat Kohli scored 3000 run to become the first batsman ever to do so. तो 87 इनिंग्स इन्होंने ली हैं 3000 रन बनाने के लिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, और विराट कोहली जो है वो पहले ऐसे बैट्समैन हैं जिन्होंने ऐसा कर दिखाया है। और मार्च के बाद आज की डेट में भी अभी भी किसी के भी 3000 रन जो है वो पूरे नहीं हुए हैं।
ठीक है, और दूसरे नंबर पे कौन है? दूसरे नंबर पे इस टाइम चल रहे हैं, दूसरे नंबर पे कौन थे? मार्टिन गप्टिल जो है वो हैं दूसरे नंबर पे। उनके बस एक दो इनिंग के बाद उनके हो जाएंगे तीन हजार, उसके बाद रोहित शर्मा है उनके भी चार पांच इनिंग के बाद हो जाएंगे। बट हाँ, इस टाइम तक तीन हजार रन जो है वो एक ही हैं, वो है विराट कोहली जी के। चलिए next one, okay so Mithali Raj जो है ये पहली इंडियन वुमेन क्रिकेटर बनी है जिनके ओवरऑल टेन थाउजेंड रन जो है वो कंप्लीट हुए हैं among the all three format, यानी कि ओडीआई हो गया, टेस्ट हो गया, टी ट्वेंटी हो गया, तो सभी में मिला के पहली इंडियन वुमेन क्रिकेटर हैं ये जिनके टेन थाउजेंड रन कंप्लीट हुए हैं। ठीक है, सो ये भी आप ध्यान रखेंगे। सारे स्पोर्ट्स पीरियड तो मैथ्स के टीचर <laughs> ये ये भी सही बात कही वैसे अतुल जी आपने, कैप्टनसी ना हो पाए। अच्छा ऐसी बात है। नेक्स्ट वन, ऐसा भी नहीं है वैसे। सो नेक्स्ट हमारे पास है the state या फिर यूनियन टेरिटरी जिन्होंने जो खेलो इंडिया हुआ था फरवरी में हम बात कर रहे थे कि स्टार्ट हो गया, तो फिलहाल जो ये Khelo India winter national games हुई है तो इसमें टॉप पे जो है वो कौन रहा है? ये रहा है जम्मू एंड कश्मीर। बाकी यहाँ से देखो प्लेसेस का ही क्वेश्चन बनता है, ज्यादा कुछ क्वेश्चन बनेगा नहीं। गुलमर्ग में ये गेम्स हुई थी। जम्मू एंड कश्मीर जो है, जम्मू एंड कश्मीर ने टॉप करा है। टोटल जो है वो थर्टी फोर मेडल्स जीते हैं, जिसमें से इलेवन गोल्ड है, ठीक है, इलेवन गोल्ड मेडल है, एटीन जो है वो सिल्वर मेडल है और फाइव जो है वो ब्रॉन्ज मेडल है। तो टोटल मिला के जो है वो थर्टी फोर मेडल इन्होंने जीते हैं और जम्मू एंड कश्मीर है पहले नंबर पे। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, बहुत ज्यादा ऐसा नहीं कि आपको दो तीन चार पांच अलग अलग रैंकिंग याद रखने होंगे या फिर पंजाब के कितने मेडल आए, ऐसा जितना क्वेश्चन बनेगा नहीं, क्योंकि नेशनल गेम्स हैं, तो सिंपल सीधा सीधा क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास है, ओके, कुछ मिसलेनियस में अगर हम बात करें, यानी कि जिनको कैटेगराइज ना किए करके अलग से रखा हो, सो सबसे पहले हमारे पास है थीम जो रखी गई है नेशन वाइड कैंपेन जल शक्ति अभियान की। तो जल शक्ति अभियान ट्वेंटी ट्वेंटी वन की जो थीम है ये है catch the rain where it falls when it falls. तो थीम को फॉलो करें, catch the rain where it falls when it falls. तो बेसिकली ये थीम इसलिए है, मतलब जल शक्ति अभियान है, यानी कि जो बारिश का भी पानी होता है उसको स्टोर किया जाए, ठीक है, उसको स्टोर करके यूज किया जाए इस तरह से। तो मतलब ऐसे नहीं कि पीने के लिए आप डायरेक्टली यूज कर लो, किसान हो गए उस तरह से यूज कर सकते हैं। चलिए टू कंप्लीट सिलेबस। अच्छा ऐसा होता है सूरज जी। चलिए सो नेक्स्ट है, सो आई होप ये भी क्लियर होगा सभी को। नेक्स्ट हमारे पास है the sounding rocket launched by ISRO to study additional variations in the neutral winds and जो प्लाज्मा डायनेमिक्स होते हैं फ्रॉम श्रीहरिकोटा, ये है आर एच फाइव सिक्सटी। ठीक है, सो आर एच फाइव सिक्सटी जो है ये एक रॉकेट लॉन्च करा है इसरो की तरफ से, जो एक तरह से जो एटीट्यूड जो होते हैं, एटीट्यूड पे जो वेरिएशंस होती हैं उसको स्टडी करेगा, क्योंकि जो प्लाज्मा डायनेमिक्स होती हैं उसमें आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एज वेल एज जो आपके पास मैग्नेटिक फील्ड्स होती हैं, मतलब दोनों को एनर्जी जो होती है दोनों को ही स्टडी करना पड़ता है। तो that's why this is the rocket R H five sixty जो किसे स्टडी करेगा, neutral winds as well as plasma dynamics के वेरिएशन, जो एल्टीट्यूड वेरिएशंस होंगे उनको। तो ये भी आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चन बन सकता है सीधा सीधा, सिंपल सा क्वेश्चन है। हाउएवर नेक्स्ट हमारे पास है the river over which Maitri Setu connecting Tripura with Bangladesh and inaugurated by PM Shri Narendra Modi is built. तो ये है फैनी। तो फैनी जो रिवर है इसके ऊपर बना है मैत्री सेतु। तो मैत्री सेतु ब्रिज जो है ध्यान रखिएगा किसके ऊपर बना है, फैनी रिवर के ऊपर। तो एक तरह से इंडिया और बांग्लादेश की मित्रता को बोल सकते हैं कि एक तरह से दर्शाने के लिए है ये, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। तो याद रखना है आपने। प्लाज्मा डायनेमिक्स जो है वो बायोलॉजी से रिलेटेड नहीं है रितु जी। प्लाज्मा डायनेमिक्स एक्चुअली क्या है कि जैसे जैसे हवा होती है, विंड होती है, तो उसमें प्लाज्मा डायनेमिक्स का क्या मतलब होगा कि उसकी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी होनी है और जो आपके पास मैग्नेटिक एनर्जी होनी है उन दोनों को जो स्टडी करे, electro as well as magnetic energy को जो रीड किया जा सके। तो ये है 19 किलोमीटर का, 19 किलोमीटर का ब्रिज है। ये तो मैंने देखा नहीं, एक बार चेक कर लीजिएगा। 19 किलोमीटर का ब्रिज तो फिर बहुत ज्यादा हो गया, एक बार चेक कर लेना, इतना नहीं होगा। ठीक है, इसके थ्रू रोहिंग्या इंट्रूड नहीं कर सकते, नहीं ऐसा कुछ नहीं अतुल जी, वो तो फिर मेन मेन पॉइंट्स पे बोल सकते हैं कि एक तरह से सेफ्टी भी होगी। समझ नहीं आया था, अच्छा ठीक है, सेल वाला लिया, हाँ मुझे लग रहा था ऐसा ही। नेक्स्ट हमारे पास है द ईयर 2023 जो है ये यूएन जनरल असेंबली ने डिक्लेयर करा है international year of the millets. ठीक है, जो मिलेट यानी कि जो बाजरा होता है, so international year of the millet जो है वो ऑब्जर्व किया जाएगा। तो ये डिक्लेयर कर दिया है यूएन जनरल असेंबली ने कि 2023 जो होगा, 23 जो होगा, ये होगा international year of the millets. और इस चीज को इंडिया के साथ साथ 70 नेशंस ने सपोर्ट भी करा है, तो आपने ध्यान रखना है। तो मतलब मनाया जाएगा एक्चुअली 2023 को international year of the millets.
चलिए, सो आई होप ये भी क्लियर होगा। नेक्स्ट हमारे पास है theme of national safety day, तो बीइंग ऑब्जर्व्ड ऑन फोर्थ मार्च। तो नेशनल सेफ्टी डे का जो थीम था ये था सड़क सुरक्षा, रोड सेफ्टी, बहुत ही इजी, ठीक है, सड़क सुरक्षा, वेरी गुड। नेक्स्ट हमारे पास है <clears throat> ओके, नेक्स्ट हमारे पास है the partner country of the three day maritime India summit 2021 held from 2 to 4 March. तो ये था डेनमार्क, पार्टनर कंट्री जो मैरीटाइम इंडिया समिट हुआ, ठीक है। सो इसके बारे में भी डिटेल में पढ़ेंगे मैरीटाइम इंडिया समिट के बारे में, बट हाँ पार्टनर कंट्री जो है ये है डेनमार्क। ओके, बाकी इसमें अब हम फिलहाल जो है वो मेन मेन देख लेते हैं, ठीक है। जैसे अब ये भी आप ध्यान रखिएगा, थर्ड जन औषधि दिवस जो है इसका जो थीम था, क्योंकि अभी करंट अफेयर काफी ज्यादा है तो इसके बाद मैं सिर्फ मेन मेन रैंकिंग्स की बात करता हूं। तो जन औषधि दिवस जो है इसका जो थीम था ये था सेवा भी और रोजगार भी, सेवा भी और रोजगार भी, तो ये था जन औषधि दिवस का थीम, ठीक है। बाकी थोड़ी थोड़ी डिटेल्स आप रीड करते रहिएगा, कल वाले, कल के लिए आपको याद करने के लिए बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो थोड़ा याद करके आना है आपने। और एक इसरो ने ब्राजील का जो सैटेलाइट है वो लॉन्च करा है जिसका नाम है अमाजोनिया वन। तो अमाजोनिया वन जो है ये है एक 637 किलोग्राम सैटेलाइट है ब्राजील का, और इसमें जो है बाकी इससे ज्यादा यही है श्री हरिकोटा से ये लॉन्च किया गया। बाकी जो लॉन्च व्हीकल था ये था P S L V C fifty one, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। सो आई होप ये क्लियर होगा। बाकी ब्राजील जो है, ब्राजील की कैपिटल ब्राजीलिया, और ब्राजील की अगर हम बात करें तो जो करेंसी होनी है वो कौन सी होनी है, रियाल, ब्राजील, ब्राजीली रियाल जो है ये रहेगी, ठीक है। सो ये भी आप ध्यान रखेंगे। ओके, सो अमाजोनिया वन जो है ये किस देश का सैटेलाइट है, ब्राजील का है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारे पास है sixty seventh national film award जो है इसमें बेस्ट फीचर फिल्म जो है ये है lion of the Arabian sea, Malayalam movie है। और बेस्ट डेब्यू फिल्म डायरेक्टर है हेलेन, और मतलब डेब्यू फिल्म जो है ये है हेलेन। इसके अलावा अगर आप देखेंगे बेस्ट अगर आप एक्टर देखेंगे तो वो हम देख लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि मेन मेन जो आपके पास रहेगा काफी सारे बनेंगे इसमें। बेस्ट एक्टर हैं मनोज बाजपेयी, जो इनकी भोंसले एंड धनुष फॉर असुरन जो है ये इनकी मूवी थी। इसके अलावा बेस्ट एक्ट्रेस हैं कंगना रनौत, मणिकरण, मणिकर्णिका एंड पंगा, इन दोनों मूवीज के लिए। तो आपको मेन मेन जो याद रखने हैं वो है मूवी कौन थी बेस्ट, एक्टर कौन है, एक्ट्रेस कौन है। बाकी एक बार रीड जरूर करने हैं सारे, क्योंकि सम टाइम क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा भी हो जाता है।
ठीक है, सो अभी हम सारे नहीं देख रहे हैं, सो मेन मेन मैंने बता दिए आपको। बेस्ट फिल्म जो है वो जरूर करनी है। बेस्ट फीचर फिल्म जो है lion of the Arabian sea है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आपके पास जो बेस्ट एक्टर है ये है मनोज बाजपेयी, और बेस्ट एक्ट्रेस जो है ये हैं कंगना रनौत। ठीक है, सो ये आपको ध्यान रखना है। बाकी सपोर्टिंग एक्टर जो है विजय सेतुपति जो है ये हैं, और बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर्स जो हैं वो वैसे इनका क्वेश्चन नहीं बनेगा इतना। बॉलीवुड में तो सलमान भाई से ज्यादा अवार्ड जीता, अच्छा ये भी सही है। ठीक है, दीपिका भी थी छपाक से, वो ये वाला अवार्ड नहीं है। अब आपके पास जब आप टोटल देखोगे ना छह मंथ की PDF, तो आपके पास इतने होंगे कि आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो मैं बताता हूं कि आपको याद कैसे रहेगा, तो वो भी हम देखते हैं। बट हाँ, अलग अलग टाइटल्स रहेंगे। तो एक हमने लास्ट जो करा था वो था दादा साहेब फाल्के नेशनल फिल्म पुरस्कार थे वो, तो वो अलग थे रितु जी, और ये अलग है। ये हमारे नेशनल फिल्म अवार्ड है, तो नेशनल फिल्म अवार्ड अलग है, Dada Saheb Phalke national film award अलग है, तो थोड़ा थोड़ा फर्क रहेगा। चलिए, सो नेक्स्ट हमारे पास है साहित्य अकादमी अवार्ड्स हैं। साहित्य अकादमी अवार्ड का क्वेश्चन भी आप डेफिनेटली समझ लीजिए कि आना ही आना है। याद कैसे होंगे ये, क्योंकि इतने सारे याद नहीं होते हैं। तो आपको क्या करना है, बस आपको रीड करने हैं, रैंडमली रीड करने हैं। एक बार जैसे आज रीड कर लिए, फिर एक बार आपको बीच में कभी रीड करने हैं, और एक, एक बार आपको एग्जाम से एक दिन पहले रीड करने हैं, एक डेढ़ दिन पहले, दो दिन पहले। सो वो माइंड में रह जाता है कि अच्छा ऐसा नेम भी था। सेम आपने पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण के लिए भी ऐसा ही करना है। ठीक है, सो ये आपको ध्यान रखना है। तो इनको भी अभी रीड नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत सारी सभी लगभग सभी लैंग्वेज में एक एक अवार्ड जो है वो जरूर है, तो ध्यान रखिएगा। बाकी मेन मेन अगर हम देखें तो हिंदी में किसे मिला है, हिंदी में मिला है अनामिका जी को, और जो टाइटल है जिस नोवेल के लिए इनको मिला ये है टोकरी में दिगंत, ठीक है, देर गाथा, तो ये थी। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो इंग्लिश में किसे मिला है, when God is a traveller, ये पोएट्री है अरुंधति सुब्रमण्यम जी को, इनको I think पहले मिल चुका है पहले भी। और इसके अलावा संस्कृत में आप देख लीजिएगा, संस्कृत में है किसे मिला है, वैशाली, नॉवेल है वैशाली, महेश चंद्र शर्मा गौतम, इनको मिला ये। तो ऐसे कुछ कुछ आप, बट आपने पढ़ने जरूर है एक बार सारे, क्योंकि ये क्वेश्चन कोई सा भी बन सकता है। क्योंकि 2020 में निकिता जी अभी दिए नहीं गए हैं, 2020 में अवार्ड हैं वो लगभग दिए ही नहीं थे, तो that's why कि 2021 में 2019 के हैं, 20 के जब आएंगे तो उसमें देखेंगे जहां पे मिल सकते हैं, ट्राई करेंगे कि जरूर मिले वो। ठीक है, नहीं, याद नहीं करने, देखो याद ये रहते भी नहीं है। मैंने क्या बताया कि आपको एक बार रीड करने हैं और ये रीड करके इमीडिएटली समटाइम पिक हो जाते हैं। जब आप रीड कर लेते हो तो लगभग लगभग ऐसा होता है कि वो माइंड में आ जाता है, क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि आपसे पूछा जाए कि इंग्लिश में अवार्ड किसे मिला, साहित्य अकादमी अवार्ड, और आपके पास ऑप्शन में ज्ञान सिंह जी भी हो, अरुंधति भी हो, हरीश जी भी हो, अनामिका जी भी हो, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली अलग अलग नेम्स होते हैं तो वो याद हो जाते हैं इजिली, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है क्यू एस, यानी कि Cockerell Symonds world university ranking जो है बाई सब्जेक्ट्स है ये। तो इसमें आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज में अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले ये मिला है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड को। ये भी आपके पास रैंकिंग जो है वो बन सकती है। आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज है। इंजीनियरिंग में है Massachusetts Institute of Technology, life sciences में है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, नेचुरल साइंसेज में फिर से मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, एंड सोशल साइंसेज में है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। तो ये याद रखना है आपको। और डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है, इंडिया की कितनी जो इंस्टीट्यूशंस थे ये टॉप हंड्रेड में थे। तो इंडिया की तरफ से ट्वेल्व इंस्टीट्यूशन है जो टॉप हंड्रेड में है। हाउएवर रैंकिंग में नहीं है, मतलब इनका डायरेक्ट रैंकिंग नहीं आएगा क्योंकि रैंकिंग में टॉप फाइव तक का ही पूछा जाता है या टॉप जो है तो उस तरह से नहीं था। तो टॉप हंड्रेड में इंडिया के ट्वेल्व इंस्टीट्यूट थे, आईआईटी बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास, इस तरह से। हाउएवर नेम भी इंपॉर्टेंट नहीं होंगे इनके, बस इतना ध्यान रखना है ट्वेल्व इंडियन इंस्टीट्यूट थे क्यू एस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, ठीक है। सो आई होप ये क्लियर होगा। नेक्स्ट वन, ये विवेक जी ने क्या करा है, ये <laughs> ये आपने क्या करा और क्यों करा, मतलब ऐसा मत करिए। चलिए सुपर चैट करा आपने, सुपर चैट मत करिए, ठीक है, क्यों ऐसे पैसे लगाने हैं। नेक्स्ट हमारे पास है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है, ये हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स है, इंडिया का लिविंग इंडेक्स है, ये वर्ल्ड का इंडियन इंडेक्स नहीं है कि आप सोचो कि वर्ल्ड में बेंगलुरु पहले पे है, पुणे दूसरे पे और अहमदाबाद तीसरे पे। So ease of living index जो है वो इंडिया में पहले नंबर पे है बेंगलुरु, जो बड़ी सिटीज हैं, लार्जर सिटी जो है इसमें बेंगलुरु पहले पे है, पुणे है दूसरे नंबर पे, अहमदाबाद है तीसरे नंबर पे, और स्मॉलर सिटी में शिमला है पहले नंबर पे, भुवनेश्वर है दूसरे नंबर पे और सिलवासा है तीसरे नंबर पे, ठीक है। सो शिमला जो है अभी पीछे छह दिनों से वैसे पानी नहीं आया था, पर चलो कोई बात नहीं।
बाकी चीजों में बा, बाकी चीजों में सही होगा मतलब, ठीक है, ऐसे हो सकता है। चलिए सो आगे बढ़ते हैं। शिमला जो है वो पहले नंबर पे स्मॉलेस्ट सिटी में। वैसे मुझे हजम सा नहीं हो रहा है कि क्या हुआ, क्योंकि शिमला में पानी का तो बड़ा दिक्कत रहता है, पर चलो मान लेते हैं। सो नेक्स्ट हमारे पास है म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स जो है 2020 के लिए ये भी, सो ये भी ministry of housing and urban affair की तरफ से ही दिया गया। बड़ी सिटीज में इंदौर पहले नंबर पे है, सूरत है दूसरे नंबर पे, भोपाल है तीसरे पे, और छोटी सिटीज में न्यू दिल्ली एमएनसी जो है वो पहले पे है, तिरुपति दूसरे पे और गांधीनगर जो है वो तीसरे पे है। ठीक है, चलिए सो आगे बढ़ते हैं। मुझे लगता है <laughs> मुझे लगता है विवेक जी से गलती से सुपर चैट हो गया। अब अब वो अब वो ये सदमा सहन नहीं कर पा रहे, अभी तक कमेंट नहीं आया इनका। नहीं अब आ गया, अब आ गया। इतने इंडेक्स सब याद करें, याद रह जाते हैं ये। वैसे टॉप ही याद रखना है, जैसे जो अगर हम बात करें म्युनिसिपैलिटी में तो टॉप रैंक किसका आया, इंदौर का। इंदौर ये समझ लो कि लगभग लगभग रहता ही है, अगर स्वच्छता का आएगा इंदौर होगा, मतलब उसमें लगभग लगभग ये मान के चलिए। न्यू दिल्ली जो है वो एमएनसी में टॉप पे है। उसके बाद अगर आप लिविंग इंडेक्स में देखेंगे तो बेंगलुरु है पहले नंबर पे और शिमला है, मतलब फर्स्ट ही आएगा, तीनों तीनों नहीं करने की जरूरत पड़ेगी, बट हाँ याद करने होंगे, काफी ज्यादा रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वन। इसके बाद इंपॉर्टेंट डेज हैं, तो इंपॉर्टेंट डेज आप एक बार जरूर रीड करिएगा। I think अभी रीड करके कुछ फायदा नहीं है इंपॉर्टेंट डेज को। नेक्स्ट है हमारे पास एक और फिल्म फेयर अवार्ड, ये है sixty six Filmfare award 2021, और इसमें जो बेस्ट फिल्म है ये है थप्पड़। बेस्ट फिल्म जो क्रिटिक्स की तरफ से है ये है, अब ठीक ठीक से रीड कर लो, एब अली ऊ जो भी है ये, ठीक है। और बेस्ट एक्टर जो है ये है इरफान खान, और बेस्ट एक्टर फीमेल में, फीमेल में नहीं गिवन है, ये है तिलोत्तमा शोम शोमे, ठीक है, तिलोत्तमा शोमे, तो ये हैं बेस्ट एक्ट्रेस, ठीक है। बाकी क्रिटिक्स में है अमिताभ बच्चन, अलग अलग कैटेगरी है, बट बेसिकली आपको याद क्या रखना है, बेस्ट फिल्म कौन सी है सिक्सटी सिक्स फिल्म फेयर अवार्ड में, ये है थप्पड़। बेस्ट एक्टर जो है ये है इरफान खान, बेस्ट एक्ट्रेस जो है ये है, सॉरी बेस्ट एक्ट्रेस ये है तापसी पन्नू। ये वाला याद रखना है आपने, जो मेन होता है, जो मेन लीड रोल में है, ये है तापसी पन्नू, ठीक है। सो ये आपको ध्यान रखना है, ओके। इसके अलावा आप रीड जरूर करिएगा, जरूरत इतना नहीं है कि आपको सारे पढ़ने हैं, बट एक बार आप रीड कर लोगे ना तो थोड़ा याद हो जाएगा। और एक आप ये याद रखिएगा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, क्योंकि ये एक्चुअली ओवरऑल करियर को देख के दिया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है।
इतने नहीं होते होते हैं वेदांत जी, ठीक है। अवार्ड्स जो है वो इतने नहीं होते हैं, बट अगर आप देखेंगे तो 2020 में ना अवार्ड दिए ही नहीं गए थे, तो सभी ने 2021 में सारे अवार्ड बांट दिए कि चलो आ जाओ आ जाओ, इसलिए ये वाला मंथ थोड़ा हेक्टिक हो गया। अदरवाइज आप देखेंगे नॉर्मली रहते हैं, इतने ज्यादा नहीं होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट हमारे पास है इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2021। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यानी कि जो भी एक तरह से क्या बोल सकते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जिसमें कि, कि किसी की पेंटिंग भी आ जाती है उसमें, तो मतलब ऐसी कुछ प्रॉपर्टी जो इंटेलेक्चुअल हो, किसी का कोई इनोवेशन आ जाएगा इसमें, तो ऐसी ऐसी चीजें। तो इसमें जो इंडेक्स है, इसमें जो इंडिया का रैंक है ये है 40। तो ध्यान रखिएगा इंडिया का रैंक कितना है, 40। और टॉप करा है यूएसए ने, दूसरे नंबर पे है यूके और तीसरे नंबर पे है जर्मनी। पाकिस्तान 52 पे है और चाइना 24 पे है। इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स और यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से ये रिलीज किया गया था। एक और इंडेक्स है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021। <laughs> आज, आज बहुत ज्यादा इंडेक्स हैं तो आपने घबराना नहीं है सबसे पहले तो। तो ये रिलीज किया गया United Nations Sustainable Development Solution Network की तरफ से। फिनलैंड जो है वो पहले नंबर पे है, डेनमार्क दूसरे पे है, स्विट्जरलैंड तीसरे पे है, फोर्थ पे आइसलैंड है, then Netherlands है। लेकिन जो इंडिया का रैंक है ये है 139 और 149 कंट्रीज का ये रैंक था, मतलब 149 का इंडेक्स था ये, जिसमें अफगानिस्तान जो है वो 149 पे है और इंडिया 139 पे है। हाउएवर इससे पहले जो रिपोर्ट आई थी 2019 में ही आई थी, I think 2020 में तो रिपोर्ट चेक करना पड़ेगा 2020 की रिपोर्ट है या नहीं। तो इससे पहले 140 था रैंक, तो मतलब हम थोड़े से खुश हुए हैं, अभी हमारे अंदर थोड़ी सी खुशियां आ रही हैं, क्योंकि मैं 2020 में इतना हंसता नहीं था जितना मैं इस साल हंस रहा हूं, तो थोड़ा सा तो ये मेरी तरफ से ही है, थोड़ा सा तो मैंने ही बढ़ा दिया ये रैंकिंग। चलिए, सो ये भी याद रखना है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया का रैंक कितना है, 139 है। अब देखो ये रैंकिंग याद कैसे करनी है, अगर आप ऐसे सोचोगे ना, आप रट्टा लगाओगे हैप्पीनेस इंडेक्स 139, हैप्पीनेस इंडेक्स 139, नहीं, आपने क्या करना है, आपने इंडिया का जो जो रैंक है, 58 हो गया, 139 हो गया, ठीक है, इसके अलावा 40 हो गया, जो जो रैंक है, जिस जिस इंडेक्स में जो रैंक आए हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि वो किस चीज का रैंक है, आप सारे के सारे रैंक इकट्ठे लिख लेना। वैसे पढ़ने अलग से भी है, मतलब अलग से भी पढ़ने हैं, बट ये मैं एक ऐसे बोल रहा हूं कि मान लो बिल्कुल याद नहीं रहते तो आप सारे के सारे रैंक लिखोगे, नंबर्स लिखोगे, वो नंबर आपको याद रखने हैं, मोस्ट प्रोबेबली आपके पास वो रिपीट नहीं होंगे ऑप्शन में, ठीक है। सो ये आप कर सकते हैं और ये काम करेगा आपके लिए, तो ध्यान रखिएगा, सारे के सारे नंबर लिख लेने हैं, हर एक रैंकिंग के नंबर लिख लेने हैं और बस उनको यूज कर लेना है लास्ट में।
पाक वाले खुश कैसे हैं? पाकिस्तान का 105 है, श्रीलंका का 129 है, बांग्लादेश का 101 है, चाइना का 84। अब एक्चुअली ये जो इंडेक्स होते हैं वो ऐसे भी नहीं होते कि हर पर्सन से पूछा जाता है, मतलब बेसिकली कुछ क्राइटेरिया रहते हैं उनके बेसिस पे रहता है ये। तो ओवरऑल काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं इसमें, तो ऐसे मान लो। और कुछ चीज़ें छुप भी सकती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं बुरी, तो ऐसे होता है मतलब। बाकी बीबीसी की तरफ से sports personality of the year में स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर है होनेरू हम्पी चेस में, and then emerging player of the year है मनु भाकर शूटिंग में। लाइफ टाइम लाइफ टाइम जो अचीवमेंट अवार्ड मिला है ये है अंजू बॉबी जॉर्ज एथलेटिक्स में, ये भी आप ध्यान रखिएगा। ग्रैमी अवार्ड्स एक बार रीड कर लेना, काफी ज्यादा हो गया आई थिंक आज के लिए ये। एक ये है जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये है इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स। <laughs> इकोनॉमिक मतलब मुझे खुद विश्वास नहीं हो रहा है कि आपको इस मंथ में इतने पढ़ने चाहिए, बट ये सारे मार्च में ही आए हैं तो कर भी कुछ नहीं सकते। सो इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स जो है ये रिलीज किया गया हेरिटेज फाउंडेशन यूएसए की तरफ से, और सिंगापुर जो है वो इसमें पहले नंबर पे है। इकोनॉमिक फ्रीडम है ये, फ्रीडम इंडेक्स अलग होता है, इकोनॉमिक फ्रीडम यानी कि इकोनॉमिकली कितना फ्रीडम, वो थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा। सो इंडिया का जो इसमें रैंक है ये है 121, ठीक है। इंडिया का रैंक कितना है, 121 है। सो ये आपको ध्यान रखना है। बाकी टॉप पे सिंगापुर है, बस इतना थोड़ी बहुत चीजें आप याद रख लेंगे, इनफ है। जो कम इंपॉर्टेंट हो, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो बताता हूं फिलहाल। सेवेंटी एट्थ गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स हैं। <laughs> ये अब आप ऐसा करना, बस ये फिनिश हो गए, ये लास्ट ही था, ठीक है। सो इनको एक बार रीड कर लेना, आई थिंक आज के लिए बहुत ज्यादा हो गया है। अब अगर मैं नेम लूंगा अभी तो आपको याद नहीं रहेंगे। बाकी लाइक कर दो जिन्होंने लाइक नहीं करा है, 48 लाइक हो रखे हैं, 50 पूरे कर दो। हमारा अभी 50 का ही टारगेट चला है। होप सो कि ऐसा दिन आए कि मैं कहूं कि 5000 लाइक कर दो, नहीं तो फिर मैं आवाज नहीं निकलेगी ऐसे, मतलब तब तक मैं बोलूंगा नहीं। Current Affairs किस तरह याद करना है एक बार बता दीजिए। देखो Current Affairs आपको रीड करने होते हैं, ठीक है। Current Affairs आपको रीड करने हैं। वैसे तो काफी सारी चीजें याद ही रह जाती हैं, इंटरेस्टिंग वे में आप सोचो कि हाँ ये चीज हुई थी। रैंकिंग का थोड़ा दिक्कत हो जाता है, वो आप नंबर्स लिखो, नंबर से याद होगा कि आपने सारे के सारे नंबर लिख लिए, तब आपको याद हो जाएगा। और इसके अलावा आपको Current Affairs तो रीड करने हैं। और अगर ओवरऑल आप देखोगे, मान लो आप CAPF के लिए जा रहे हो, अभी मैं डेली एक मंथ का Current Affairs है, फिर उसको रिवाइज करना है, तो एक एक बार तो आप रिवाइज कर रहे हो, फिर ये इसी मंथ खत्म हो जाएगा, आगे बचेंगे आपके पास छह दिन। छह दिन में आप एक दिन में आप दो महीने के Current Affairs रिवाइज करो। रिवाइज करने में पंद्रह पंद्रह बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट लगेंगे, वैसे बीस मिनट में पूरे मंथ के Current Affairs रिवाइज हो जाएंगे। तो अगर आप दो तीन बार रिवाइज कर लोगे ना तो वो आ जाएगा याद आपको जब एग्जाम में क्वेश्चन दिखेगा।
दो दिन चलेगा। Current Affairs किस तरह से याद करना है, हाँ ये मैंने बता दिया, thank you. चलिए तो अभी फिर इस सेशन को ऑफ करते हैं। I hope आपको ये आज का सेशन अच्छा लगा होगा। तो बस आज के सेशन में इतना ही था। बाकी अगर आप Unacademy पे आ रहे हो तो use code career study live and, uh, बाकी तो आज, आज के लिए फिलहाल कुछ भी नहीं है, इतना ही था आज के सेशन में। कल mcq थोड़े ज्यादा हो सकते हैं तो थोड़ा रिवाइज करके आइएगा, ठीक है। जितना रिवाइज करके आओगे उतना बेटर रहेगा, तो थोड़ा सा रिवाइज करके आइएगा। नहीं, वीडियो को फाइव टाइम रिवाइज करने की भी जरूरत नहीं है। बेसिकली आपको करना क्या है, इसके बाद आपको PDF डाउनलोड करनी है। PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार आपने सुन लिया, अच्छे से समझ लिया कि हाँ ये चीजें ये चीजें थोड़ी बहुत चीजें एक्स्ट्रा हैं वो आप लिखते होंगे side by side. I hope जो PDF में नहीं मैं प्रोवाइड करता हूँ वो लिख लिया करो, बस इतना बहुत है। उसके बाद आपको PDF को रिवाइज करना है, ठीक है, उतना इनफ रहेगा। PDF के लिए डिस्क्रिप्शन ओपन करिए, डिस्क्रिप्शन में आपको PDF जो है वो मिल जाएगी। चलिए तो अभी अभी करते हैं इस सेशन को ऑफ, मिलते हैं फिर आपसे अगले सेशन में। वैसे जब मैं बोर हो रहा होता हूँ तो मैं ऐसे करके देख लेता हूँ, ऐसे <laughs> ऐसे गर्दन, या फिर मैं ऐसे अचानक से इस तरफ से आऊंगा ऐसे, तो अच्छा लगता है। चलिए तो अभी करते हैं इस सेशन को ऑफ, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, ठीक है। <laughs> चलिए सो लाइक भी हो चुके हैं, डिसलाइक वालों ने भी लाइक कर लिया है, बहुत अच्छा लगा ये सभी से ये जान के। फ्रीडम मतलब पैसों से है, हाँ बिल्कुल, इकोनॉमिक मतलब जो इकोनॉमिकली फ्री होना है, मतलब तो ओवरऑल पैसों से ही समझ लो एक तरह से। चलिए तो अभी, <laughs> अभी करते हैं फिर इस सेशन को ऑफ। I hope आप सभी को ये सेशन अच्छा लगा होगा। तो सभी को फिलहाल मेरी तरफ से thank you. So stay safe, keep preparing, have a nice evening and.